जय सिया राम दोस्तों। जी हाँ, एकांतवास। बेंगलोर के प्रोग्राम के बाद बाबा एकांतवास में चले गए। क्यों एकांतवास? तो दोस्तों, पुस्तक की रचना कर रहे हैं बाबा पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी। पुस्तक की रचना कर रहे हैं जिसमें उन्होंने उन वो वर्णन करेंगे कि धर्म क्या है, क्योंकि आज की जो पीढ़ी है दोस्तों, उन्हें लगता है या यह सच भी है कि आज की पीढ़ी को ये पता नहीं कि धर्म क्या है, धर्म का एक्चुअल मतलब क्या है, क्या करना चाहिए, धर्म हमें क्या शिक्षा देता है, कुछ मतलब नहीं है आज की युवा पीढ़ी को। सो इसके लिए, उनके उत्थान के लिए ए, धर्म क्या है, इस पे अपना वक्तव्य लिखेंगे। और दूसरी बात ये भी लिखेंगे हिंदू राष्ट्र का मतलब क्या है। बार बार अपने अभिभाषण में, अभी प्र, अपने प्रवचन में ए, बोलते हैं ए, कि हिंदू राष्ट्र का मतलब क्या है, हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं भारत को। दोस्तों, सही बात है, एकांतवास तो कोई आसान काम है नहीं। अगर आपको लगता है कि बहुत आसान काम है तो आप एक दिन महीने में बिना मोबाइल का एक दिन अपना रूम में रहिए, पता चलेगा एकांतवास का मतलब क्या है। और सही सी बात है कि मुश्किल है आपसे दूर रहना, क्योंकि जो बात है दोस्तों, हमेशा लाखों श्रद्धालुओं के बीच रहने वाला कोई आदमी अगर एकांतवास में कितना कठिन होगा, लेकिन यह समय की ये ज़रूरत है और सनातन के लिए ज़रूरी है, क्योंकि ये पुस्तक जो लिखने जा रहे हैं दोस्तों, ये पाँच दिन आज से लेकर के बीस तारीख तक एकांतवास में रहेंगे और ये पुस्तक का फ्री में वितरण करेंगे दोस्तों स्कूल और कॉलेज में। स्कूल कॉलेज क्यों? क्योंकि आज का युवा पीढ़ी को पता नहीं है सनातन क्या है, हिंदू क्या है, हिंदू राष्ट्र क्या है और धर्म क्या है। सो ये तमाम जानकारियों के बारे में ये पुस्तक में लिखने वाले हैं और ये पुस्तक लिखने के बाद पाँच दिन बाद जब आएंगे तो अपना प्रवचन में बताएंगे दोस्तों कि क्या-क्या इन्होंने लिखा। लेकिन टॉपिक क्लियर है कि धर्म के बारे में बताना है, हिंदू राष्ट्र क्या है उसके बारे में बताना है और युवा पीढ़ी को मजबूत बनाना है, सशक्त बनाना है दोस्तों। दोस्तों, इनकी बातों से पुस्तक आने के बाद आगे का जो लोग हैं, जो हिंदू को हमेशा टारगेट करते हैं, ये पुस्तक उनके टारगेट पर होगा। लेकिन कैसे इन सवालों से हम लोग को आगे आना है, बाबा कैसे आगे आते हैं, ये ध्यान देने वाली बात है। और ऐसा बात नहीं है कि हिंदू का मतलब केवल हिंदू, हिंदू एक बहुत ही व्यापक शब्द है दोस्तों, इसे समझने की ज़रूरत है। और हिंदू और सनातन जो कि सबसे पुराना धर्म, उसे मजबूत करने की ज़रूरत है। जय श्री राम दोस्तों।